तो हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो primary विभाग में, प्राथमिक विभाग में जो स्पेशल टीचर की भर्ती निकली है, स्पेशल शिक्षक की भर्ती निकली है, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और हर ज़िले में ये भर्तियाँ निकल रही हैं। टोटल कुल मिला के 380 पदों पे भर्तियाँ निकलेंगी विशेष शिक्षा में। हर ज़िले के लिए अलग अलग भर्तियाँ हैं और हर ज़िले के लिए अलग अलग पदों को रखा गया है। आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे चंपावत जनपद के बारे में। इससे पहले हम पिथौरागढ़ के बारे में देख चुके हैं, उत्तरकाशी जनपद में जितनी भर्तियाँ थी वो देख चुके हैं, उनका लिंक आपको नीचे मिलेगा। आज हम यहाँ पे चंपावत डिस्ट्रिक्ट के बारे में देखेंगे कितने पदों को वहाँ पे उनके लिए रखा गया है। यहाँ पे देखिए, आप हमें देख यहाँ पे देख सकते हैं कि चंपावत जो डिस्ट्रिक्ट है इसके लिए सहायक अध्यापक प्राथमिक में विशेष शिक्षा में विशेष अध्यापकों की नियुक्ति के लिए कुल मिला के सोलह पद हैं। इसमें एससी के लिए तीन पद हैं, एसटी के लिए एक पद है, ओबीसी के लिए दो पद हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए दो पद हैं, पीएच कैंडिडेट के लिए एक पद रखा गया है और जनरल या अन्य कैटेगरी के लिए सात पद हैं। तो टोटल मिला के सिक्सटीन पद हो रहे हैं, सोलह पदों को इसमें शामिल किया गया है। अब बात करते हैं कब से आप फॉर्म भर सकते हैं और अंतिम डेट कब तक है। तो इसमें फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट यानी आज से ही 11 अप्रैल से आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। 11 अप्रैल से इसकी प्रारंभिक तिथि है और अंतिम तिथि है फॉर्म भरने की 2 मई 2023 को। ये टोटली ऑफलाइन फॉर्म है, आपको फॉर्म भर के जो है भेजना पड़ेगा। कहाँ भेजना है आपको? फॉर्म भर के भेजना है अपना फॉर्म कहाँ? जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा चंपावत, चंपावत के लिए। यानी जिस जिले का आप फॉर्म भर रहे हैं उस जिले का जो जिला शिक्षा अधिकारी है प्राथमिक शिक्षा के लिए, वहाँ पे आप वो फॉर्म भेजेंगे अपना। रजिस्टर्ड या स्पीड पोस्ट से ही फॉर्म भेजे जाएंगे। कुरियर से या जनरल डाक के द्वारा अगर आप फॉर्म भेजेंगे तो आपका फॉर्म जो है मान्य नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बात करते हैं तो ये लेवल सिक्स की जॉब होती है जो primary शिक्षक के लिए होती है और इसमें आपको उत्तराखंड का नागरिक होना चाहिए। यानी ग्रुप सी के लिए जो जो मान जो जो क्वालिफिकेशंस होती हैं और जो क्वालिफिकेशन है वही है, आपको उत्तराखंड का आपके पास मूल निवास होना चाहिए। सबसे मेन बात आप यहाँ पे आपका स्पेशल बीएड होना चाहिए। स्पेशल बीएड बोले तो जो स्पेशल बच्चों के लिए, डिसेबिलिटी वाले बच्चों के लिए जो बीएड होता है उसे स्पेशल बीएड बोलते हैं। दो साल का वो बीएड होता है, तो वो आपके पास होना चाहिए। जनरल बीएड जिनका है या डीएलएड है वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। इसके अलावा आपको सी टेट या यू टेट फर्स्ट आपका क्लियर होना चाहिए। ठीक है, दूसरी बात ये है। इसके अलावा एज की बात करें तो एज इसमें 21 से लेकर 42 साल तक आपकी एज होनी चाहिए। ठीक है, और, और क्या है इसमें, यही है इसमें जो मेन मेन बातें वो आप मैंने आपको बता दी हैं। ग्रुप सी के लिए जो, जो योग्यताएं होती हैं वही होनी चाहिए। और आपने अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं आपको सभी आपने इस फॉर्म के साथ भेजने हैं, उनको सेल्फ अटेस्टेड करना है और सेल्फ अटेस्टेड करके आपको फॉर्म भेजना है। और जो फोटो यहाँ पे इस फॉर्म में लगेगी, ये फॉर्म है इसका, यहाँ पे फिर फॉर्म देख सकते हैं, इस फॉर्म का आपको प्रिंट आउट निकालना है और उसे भर के अच्छे अच्छे खूब ढंग से भर के इसमें फ़ोटो लगानी है। फ़ोटो को आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है और जो भी डिटेल यहाँ पे मांगी गई है वो आपको भरना है। अपना जो रिजर्वेशन का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है, मूल निवास भी लगाना है, जो भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं सभी डॉक्यूमेंट्स लगा के आपको भेजना है और यहाँ पे लास्ट में साइन भी करने हैं। ठीक है, कहाँ भेजना है मैंने आपको बता दिया, आपको इस एड्रेस पे भेजना है, जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिक्षा यानी प्राथमिक शिक्षा चंपावत के एड्रेस पे आपको भेजना है। ठीक है, तो जो भी अगर आपकी जानकारी में कोई है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एक और बात, इसमें आपको रिटर्न एग्ज़ाम नहीं होगा। ये एग्ज़ाम जो है, ये जो, ये जो पद हैं ये टोटली मैरिट के आधार पे होंगे, मैरिट के बेस पे होंगे। मैरिट कैसे बनेगी, टेंथ में कितनी मैरिट बनेगी, ट्वेल्थ में, बीएड में, सी टेट में, ग्रेजुएशन में, इसके लिए मैंने आपको बता रखा है। इस पहले, इससे पहले वीडियो मैंने बनाया था, उसमें आपको मैंने फॉर्मूला बताया था कि किस फॉर्मूले से वो निकालते हैं, किस फॉर्मूले से मैरिट बनेगी। आप अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप वो वीडियो देख सकते हैं और अपनी मैरिट खुद से भी बना सकते हैं। Thank you so much, God bless you.